Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise 5C का Part 3, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। और अगर आपने अभी तक Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लें, क्योंकि ये ऑनलाइन नोट्स मैं वहीं प्रोवाइड कराता हूँ। शाम को 7 बजे ऑनलाइन बैच प्रॉपर चलता है। और प्लेलिस्ट पर जाना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर जाकर आप प्लेलिस्ट में पहुंच सकते हैं, जिसमें एक तरफ से सारे वीडियो पड़े हुए हैं, आप उनको देख सकते हैं। चलिए टाइम ना ख़राब करते हुए फटाफट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। तो क्वेश्चन नंबर 11 में क्या कह रहा है, हम मान लेंगे y बराबर sine inverse under root one minus x plus cos inverse root x. Y बराबर sine inverse under root one minus x plus cos inverse root x. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखें। सबसे पहले एक फार्मूला होता है, वो फार्मूला आपको याद होना चाहिए। फार्मूला क्या होता है यहाँ लिखकर आपको बता देते हैं। फार्मूला होता है sine inverse under root one minus x square बराबर कॉस इनवर्स एक्स, ये फार्मूला होता है। तो हम यहाँ पर इसी फार्मूले को देखते हुए यहाँ पर कुछ करना चाहते हैं, वो आप देख लें। y बराबर sine inverse under root one minus root x का square plus cos inverse root x. तो ये वाला देखिए, ये बिल्कुल फार्मूला ही लिखा हुआ है हमारा, जिसकी जगह पर हम ये लिख सकते हैं। तो लिखेंगे cos inverse root x plus cos inverse root x. तो अब क्या करेंगे, y बराबर two cos inverse root x. अब हम x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, x के सापेक्ष अवकलन। तो x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, डी वाई बटे d x two constant cos inverse, इसको हम टी मान लेंगे, cos inverse t, cos inverse t का क्या होता है, minus one upon under root one minus t square यानी रूट एक्स का स्क्वायर, और जिसको टी माना है उसके अवकलन से गुणा रूट एक्स का one upon two root x. देखिए हमने कहा था आपको कि वो बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। रूट एक्स का one upon two root x, ठीक है, टू से टू काट देंगे, आंसर आ जाएगा minus one upon root x under root one minus x. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर ग्यारह हम लोग लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बारहवां क्वेश्चन देखते हैं। माना y बराबर साइन इनवर्स ई की पावर टेन इनवर्स एक्स। अब यहाँ कोई भी त्रिको इनवर्स फंक्शन का फार्मूला अप्लाई नहीं हो रहा है, तो सीधे सीधे आपको अवकलन करना है x के सापेक्ष अवकलन, तो y का हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स, साइन इनवर्स इसको t मानेंगे, साइन इनवर्स t तो हो जाएगा one upon under root one minus t square, one upon under root one minus t square. अब जिसको टी माना है उसके अवकलन से गुणा d by d x of e की पावर टेन इनवर्स एक्स बराबर one upon under root one minus e की पावर टेन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर इंटू, अब इसका अवकलन करेंगे तो इसके अवकलन के लिए हमें क्या करना है, इसको टी मान लेंगे, ई की पावर टी का ई की पावर टी, और जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा, क्लियर है? तो आ जाएगा e की पावर टेन इनवर्स एक्स बटे under root one minus e की पावर टेन इनवर्स एक्स का whole square into tan inverse x का one upon one plus x square, one upon one plus x square. तो ये आ गया हमारा आंसर। इसको दुरुस्त करके लिख देते हैं, e की पावर टेन इनवर्स एक्स बटे one plus x square under root one minus e की पावर टेन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर। तो ये आ गया अपना आंसर। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आ रहा हो तो भैया लाइक बटन ज़रूर दबा दें, अपनी अपनी फ़ीस सबमिट कर दें। फ़ीस सबमिट करने का तरीका यही है, नीचे लाइक बटन जो आ रहा है उसको आप क्लिक कर दें तो समझ जाएं आपकी फ़ीस सबमिट हो गई है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। Y बराबर log sine inverse x square into cos cot inverse x square. तो भैया यहाँ पर बहुत कायदे से क्वेश्चन देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर फंक्शन इंटू फंक्शन चल रहा है। तो हम लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलन, y का हो गया डी वाई बटे डी एक्स, प्रथम पद द्वितीय का अवकलन, प्रथम पद द्वितीय का अवकलन प्लस द्वितीय पद प्रथम का अवकलन।
थोड़ा सा सही से लिख दे ताकि ये आ जाए यहाँ पर। Log sine inverse x square, हाँ ठीक है। चलिए साइड से ही शुरू करते हैं ताकि सारी चीज़ें आ जाएं। तो भैया प्रथम पद तो ऐसे रहेगा, धीरे धीरे लिख देते हैं ताकि सब कुछ समा जाए लाइन में। द्वितीय का अवकलन कॉस टी, कॉस टी का माइनस यहाँ लगा दिया, देखिए माइनस यहाँ लगा दिया है, साइन यहाँ लिख दिया है, टी यहाँ लिख दिया है, और जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा प्लस इसको ऐसे लिख लेंगे, लिख लिया। अब इसका अवकलन करेंगे तो लॉग टी, लॉग टी का वन अपॉन टी, जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा, into sine cot inverse x square और कॉट इनवर्स, अब जब इसका अवकलन करने आएंगे तो इसको टी मानेंगे, कॉट इनवर्स टी, तो कॉट इनवर्स टी का क्या होता है, one upon one plus t square. Clear है?
अब आगे देखते हैं, जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा d by d x of x square plus cos into cos inverse x square बटे साइन इनवर्स एक्स स्क्वायर। और जिसको टी मान, अब सॉरी, अब जिसका अवकलन करने आ रहे हैं वहाँ पर देखिए साइन इनवर्स इस एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे तो साइन इनवर्स टी का one upon under root one minus t square, one upon under root one minus t square, जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा d by d x of x square. इसके आगे यहाँ पर लिख रहे हैं d by d x of x square. बस फाइनल लाइन हमारी आने जा रही है, ये पूरा लिख लेते हैं यहाँ तक। माइनस का log sine inverse x square into sine cot inverse x square बटे वन प्लस एक्स की पावर फोर और एक्स स्क्वायर का टू एक्स, इसका अवकलन कर दीजिए। एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ पर भी ऊपर तो आ जाएगा कॉस ब्रैकेट में cos inverse x square under root sine inverse x square one minus x की पावर फोर और एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। क्लियर है? तो ये आ गया हमारा आंसर। और अगर और भी आप सही से लिखना चाहते हैं तो ये संख्या को आप आगे कर सकते हैं, बाकी आपको कुछ यहाँ पर ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे।
देखिए बार बार प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे और पीडीएफ हमसे मांगते रहेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। अपने आप लगाइए, बार बार लगाइए। क्वेश्चन नंबर चौदह पे पहुंच गए हम लोग। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है, माना y बराबर e की power a x sine inverse b x. तो यहाँ पर दो फंक्शन हैं, एक फंक्शन ये है और एक फंक्शन ये है, और फंक्शन इंटू फंक्शन लिखा हुआ है। तो x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो y का हो जाएगा dy बटे डी एक्स। यहाँ पर फार्मूला लगेगा, प्रथम पद द्वितीय का अवकलन द्वितीय पद प्रथम का अवकलन e की पावर ए एक्स और sine t sine inverse t का one upon under root one minus t square और जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा प्लस यहाँ पर ये तो ऐसे रहेगा साइन इनवर्स बी एक्स और d by d x of e की पावर टी, तो इसको टी मानेंगे और ई की पावर टी का ई की पावर टी जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा।
ई की power x under root one minus b square x square और बी एक्स का बी होगा। इस बी एक्स का अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, बी प्लस, यहाँ पर भी देखिए ये तो ऐसे रहेगा, तो इसको लिखेंगे ई की पावर एक्स इंटू, पहले ये लिख लिया, फिर इंटू में ये लिख रहे हैं sine inverse b x into, इस ए एक्स का अवकलन करने जा रहे हैं, ए एक्स का ए होता है, एक्स का क्या होता है ए, तो हम ये ए यहाँ ना लगाकर आगे लगा दें, बात वही है, आप वहाँ भी लगा सकते हैं ए। तो ये आ गया हमारा आंसर। उम्मीद करते हैं कि बढ़िया से समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, माना y बराबर sec inverse x plus one बटे x minus one, sine inverse x minus one बटे एक्स प्लस वन। तो पहले यहाँ पर हम लोग इन्वर्स फंक्शन का एक कॉन्सेप्ट लगाने जा रहे हैं। कॉस इनवर्स को देखिए, जैसे सेक लिखा हुआ, पहले सेक से समझा दो, चाहे कॉस से समझ लो चाहे सेक से, एक ही चीज़ है। Sec inverse one upon x को हम क्या लिख सकते हैं, cos inverse x. Sec inverse one upon x को क्या लिख सकते हैं, cos inverse one upon x. तो यहाँ पर भी हम यही करने जा रहे हैं, सेक इनवर्स को कॉस इनवर्स लिख रहे हैं और x माइनस वन बटे x plus one plus sine inverse x minus one बटे एक्स प्लस वन।
ठीक है, अब देखिए आगे एक फॉर्मूला और होता है इनवर्स फंक्शन में, sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। और यहाँ पर देखिए यही लिखा हुआ है, x की वैल्यू ये सब मान सकते हैं, जो यहाँ होना चाहिए, जो वैल्यू वहाँ पर हो वही वैल्यू यहाँ पर भी हो। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, y बराबर पाई बाई टू। अब x के सापेक्ष अवकलन करने पर y का अवकलन हो जाता है dy बटे d x, pi by two का जीरो। तो ये आ गया हमारा आंसर, जो इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज फाइव डी लेकर।